कि देखिए विटा यह प्राब्लम देखिए इसमें क्या कर रखा है यह वेव हगी जिसका आपको एंपलिचूड भी दे रखा है शेप बना रखिए और कब यह इस तरह की शेप टी पर यह भी लिखावा है कि एक टी इक वर्टू जीरो पर इस तरह का शेप है वेव का और एंपलिटूट 15 सेंटीमिटर लेम्डा 40 सेंटीमिटर है फ्रिक्वेंसी 8 हर्ड्स है ठीक है तो सबसे पहले लेम्डा भी दिखाई रखी है इसने या बोल भी रखा है 40 सेंटीमिटर नहीं बोलता था भी पता था ऐसी शेप है अगर तो यह जो सेम फेज वाले पार्टिकल है इनके बीच की मिनिममम डिस्टेंस वेवलेंथ है अब वैल्यूज रख दीजिए देखो के क्या होता है आपको पता है लेम्डा गिवेन है यह वाला भी तो फार्मूला है प्रिक् गरम फॉंगे ? टुवाइमगी तो लेम्डा लगा देंगे और यह टूँपाइब लेमडा आप करोगे है तो ल्फम्डा कितना रखोगे मीटर में अगर निकालना है तो फोर पाईब्शाटी वाई हन्ट्रेट करना पड़ेगा आपको ठीक है यह केकी वाल्यू कि 40 सेंटिमेटर वन वाई 20 मीटर माइनस वन आ जाई पाई वाई टूटिमेटर था है इसको आपने मीटर में अनवर्ट कर लिया कि टूपाई 100 अपॉन 40 ऐसी तो आए गए कि इतना आए गाई फाइफ पाई आएगा न 5 पाई मीटर माइनस वन ऐसे आ गए मीटर माइनस वन यूनिट होती है के टूपाई भाई लेंonta और फाई मीटर माइनस वन यह आपकी के की वैल्यू आ गई ओमेगा कितना आएगा ओमेगा ऐता है टूपाई Erस फ्रिक्वेंसी देही रखी आपको यह पाई यह 16 पाई यह कई लोग पढ़ नहीं रहे बिलकुल यहां अभी इस पता नहीं पूरा अच्छा रेस्पॉंस आता था इस बहस में पता नहीं आपको क्या हो गया रेडियन पर सेकिन ठीक है यह ओमेगा आ गया स्पीड क्या है आपकी स्पीड भी आ जाएगी लेमडा इंटू एफ आ जाएगी लेमडा कितना है आपका 0.4 फ्रिक्वेंसी एड मैं बोल सकता हूं कि 3.2 मीटर पर सेकिन हो जाएगी ठीक है न तो यह सारी चीज़े हमने कर रखी मिटा उसी से बोल रहा हूं सारा में ठीक है इक्वल टू जीरो पर दे रखा है तो एक्स इक्वल टू जीरो का पार्टिकल प्लस ए पर है फिर मैं वही जा रहा हूं कि एक्स इक्वल टू जीरो अगर मैं वेव एसेचेम की एक्वेशन लिखूंगा तो क्या आएगी पार्टिकल कहां पर है प्लस ए पर है उसका तो आ A sin omega t plus phi naught pi by 2 आज़े तो आपका wave की equation क्या आई? बोल रखा है न, positive x axis में जा रहा है बोल रखा है इसने कि sine wave is traveling in the positive x direction तो sine wave positive x direction में जा रही है तो इसलिए आप क्या बोल देंगे इसमें? कि t को किस से replace कर देंगे? positive x axis की जाने की वज़े से omega t minus x by v plus phi by 2 तो values आ रखे हैं अब देखो इसको आपने 15 cm में रखा तो y cm में आ जाएगा ठीक है न, meter में रखेंगे तो y meter में आ जाएगे ठीक है न, यहाँ पर यह सब same unit में होने चाहिए design के अंदर unit आती नहीं है ठीक है न, omega t minus kx plus phi by 2 तो अगर आप x meter में लख रहे हैं तो k को भी meter minus 1 में अगर रख दोगे तो x अपने आप meter में हो जाएगे ठीक है न, तो यह आपकी equation आ जाएगी, omega और k आपको पता है देखो doubt तो नहीं किसी को यहाँ तक एक चाह यह चीज़ ध्यान रखा करें आपको जैसे calculator से भी अगर sign निकाल रहे हैं तो ध्यान से उसकी setting radian की कर लेना क्योंकि इसमें omega per second और यह k meter यह pi by 2 ऐसे रखेंगे आप सब चीज़ें ठीक है तो यह आपका radian में होता है यह पूरा radian में आएगा आप i by 2 और k की value x और t किसी position पर लिखें है ठीक है ना calculator से कई बार scv करने में जरुत पढ़ती तो अगर अच्छे गलत निकालते रहते हैं degree की setting होती है उसमें और हो यह sign degree में लेता रहता है यह तो कहां से answer है radian में होगा ठीक है न यहां तक किसी को doubt हो तो मुझे बताईए बिलकुल इस problem के किसी भी concept में equation बनाने में